हरियाणा के कई जिलों में आज सुबह से ही ED की Raid जारी है, जिसमें Bahadurgarh भी शामिल है। दिल्ली रोहतक रोड पर आसोदा गांव के पास स्थित ASL यानी एलाइड स्ट्रिप्स लिमिटेड कंपनी में सुबह से रेड चल रही है। ED के आधा दर्जन से अधिक अधिकारी मौके पर मौजूद हैं। बता दें कि ED की टीम सुबह करीब 7:30 बजे पहुंची थी और तभी से कंपनी के बैंक डिटेल खंगाल रही है। कंपनी के अंदर 100 से ज्यादा कर्मचारी भी मौजूद हैं। किसी के भी बाहर आने जाने पर पूरी तरह से रोक लगाई गई है। सूत्रों की माने तो विधायक राव दान सिंह के बेटे अक्षत सिंह के परिवार से ये कंपनी जुड़ी हुई है। महेंद्र अग्रवाल और गौरव अग्रवाल कंपनी के मुख्य प्रमोटर हैं। इसके अलावा अंकित जैन, प्रदीप अग्रवाल, दीपक गर्ग और रविंद्र कुमार कंपनी के बोर्ड डायरेक्टर बताए जा रहे हैं। इस बात का भी गौर रहे कि साल 2022 में 1392 करोड़ रुपए का एक बैंक फ्रॉड सामने आया था, जिसके बाद सीबीआई ने मामला दर्ज किया था और बाद में ED ने PMLA यानी prevention of money laundering act के तहत FIR दर्ज कर मामले की जांच शुरू की थी। सूत्रों की माने तो ED की टीम ने यहां कंपनी के बैंक ट्रांजैक्शन से जुड़े काफी कागजात अपने कब्जे में लिए हैं। Bahadurgarh में स्थित इस कंपनी में ED के अधिकारियों को आए हुए काफी घंटे हो चुके हैं। रेड काफी लंबे समय तक चल सकती है। ED के अधिकारियों को कंपनी के अंदर क्या अहम सुराग मिलते हैं, ये देखने वाली बात होगी। Bahadurgarh से प्रवीण कुमार धनखड़, punjab kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।